करेंगे एक ऐसे देश भक्ती जो हमारे देश के लिए अपनी जानी ने शावर कर गए और इतना कुछ की आयन होने हमारे देश के लिए की इनके बारे में कुछ अध ममücksब्य पहतना हमारे सो से बाहर है लेकिश जोकृत हमारे पास हैं वो हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं तो आज हम तर्चा कर रहे हैं नेताजी सुभास्चंद्र भोष की तो नेताजी सुभास्चंद्र भोष सतनता अभियान के एक और महान करांती कारियों में सुभास्चंद्र भोष का नाम भी लिया जाता है नेताजी सुभास्चंद्गोस ने भारती राष्टी सेना का निर्मान किया था जो विसेश्ता आजाद हिंड फौच के नाम से प्रसद्ध थी सुभास्चंद्गोस स्वाई बिवे का नंद को बहुत मानते थे सुभास्चंद्र बोस का पूरा नाम सुभास्चंद्र जान की नाध बोस था इनका जन तेश जनवरी 1897 को कटक जिले में हुगा था इनके पिता का नाम जान की नाध एवं माता का नाम प्रभावती देवी था सुभाष्चंद्र बोस भारती सुतंता संग्राम के अग्रणी नेता थी जिनकी निडर देश भक्ती ने उन्हें देश का हीरू बनाया दुद्किवे स्वेड के दोरान अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने जापान के सहयोग से आजाद हिंद खौच का गठन किया था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा स्वास्चंड बोस्ट का ये प्रसिद नारा था उन्होंने अपना स्वतंता अभियान में बहुत से प्रणा दायक भाशन दिये और भारत की लोगों को आजादी के लिए संघर्स करने की किरणा दी बाद में सम्मान ये नेता जी ने पहले जर्मनी की सायता लेते हुए जर्मनी में ही विसेज भारतिय सेनिक कार्याल है की स्थापना बर्लिन में 1942 में प्रारंब में की जिसका 1990 में भी अभी उप्योग किया गया था जहां उन्होंने भारतिय सर्नंता अवियान की बागदोर संभाली और भारत को आजादी दिलाने के लिए लोगों को एक जुट करने लगे और एकता के सूत्र में बाधने लगे बोस अच्छी तरह से अपनी सेना का नित्रत कर रही थे थे उनमें काफी करिश्माई ताकत सम सिते उन्होंने प्रसिद भारतिय नारे जय हिंद जय ही गोषनाती और उन्हें अपनी आर्मी का नारा बनाया. अंहें नेत्तर में निर्मित इंडियान नैसनल आर्मी एकता और समास सेवा की भावना से बनी थी, उनकी सेवा में भेद भाव और धर्मभेद की जरावी भावना नहीं इसे देखते हुए जापानियों ने बोश को अकुशल सेनेक बताया और इसी बज़े से बे अपने आर्मी को ज्यादा समय तक नहीं टिका पाए रंगून के जुवली हाल में स्वास्चंज बोश द्वारत दिया गया बैभाशन सदेख के लिए इतलिहास के पन्नों में अंकित हो गया जिसमें उन्होंने कहा था कि स्वतंतरता बलिदान चाहती है अपनी आजादी के लिए बहुत त्याक किया है किन्तु अभी प्राणों की आहुत देना सेस है तो ये आजादी के बचन रहे और उन्होंने अपनी आजादी को आज अपने सीस फूल चड़ा देने वाले ऐसे नोजवानों की आवशक्ता है जो अपना सिर काटकर स्वाधीनता देवी को भेट चड़ा सकें उन्होंने आई एन ए को दिल्ली चलो का नारा भी दिया सुभास चंद्र भारतियता की पहचान ही बन गए और भारतिय युवक आज भी उन्हें प्रिणा क्रहन करते हैं बेसुभास चंद्र भोस के भारत की अमुलिंदी थे जो जैहिंद का नारा और अमिवाधन दे कर चले गए उन्हें की देन हैं सुभास चंद्र भोस के ये घोश बात का आज भी हमारे रोंगते खड़े करते हैं यहां की बात की शिद्ध करता है कि जिस ब्यक्तित ने इन्हें देश हित में सब के सामने रखा भैकिस जीवन का ब्यक्ति होगा इंडियन नेशनल आर्मी के संस्थापक निताजी सुभास चंद्र भोस की मृत्यू पर इनके इतने बर्स ब्यतीत हो जाने के बाद भी रह से चाया हुआ है सुभास चंद्र भोस की मृत्यू हवाई दुरघटना में मानी जाती है समय गुजरने के साथ ही भारत में भी अधिकांस लोग ये मानते हैं कि निताजी की मौत ताइवान में विमान हाथसे में हुई कहा जाता है कि 18 अगस्त 1945 को या हाथसा ताइवान में हुआ था लेकिन फिर भी बहुत से लोगों को इस बात पर भरोसा नहीं था नेता जी सुभास चंद्र भोस सर्व कालिक नेता थे जिनकी जरुवत कल थी आज है और आने वालिक कल में भी होगी बह ऐसे बीर सेनिक थे इतिहाज जिनकी गाथा गाता रहेगा उनके विचार कर्म और आदर्स अपना कर रास्ट बह सब कुछ हासिल कर सकता है जिसका बह हगदार है सुभास चंद्र भोस स्वतंत्रता समर के अमर सेनानी मा भारती के सक्चे सपूत थे तो दोस्तों ये एक देश भग जिनकी ये गाथाएं आज भी हम गाते हैं और जिने हम रियात करते हैं ऐसे बीर और ऐसे देश भग हमें देश में आज भी आवश्यक रूप से चाहिए अगर ऐसे देश भगत और भीर भारत में पुना देखने को मिल जाएं तो हमारे देश का कल्यान सोता ही हो जाएगा हमारे देश का विकास हमारे देश की रक्षा और हमारे देश का सरवांगीन विकास चलता रहेगा तो आज के लिए वस इतना ही आगे हम आपके लिए ऐसे चैनल के माध्यम से और रोचक जानकारियों के साथ आते रहेंगे और आपको इस प्रकार के और भी वीडियो हम बनाते रहेंगे इसलिए हमारे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब जरू करें और कमेंट करना न भूलें जब तक के लिए जै हिंद जै भारत